खबरमध्य प्रदेश के रिवजिने से हैं जहां हार्ट पेशेंट के रिए प्रसासन की पहल पर ठेकेदार और क्रिसर संचालक मददगार सावित हुए हैं जिसे अब समुचित उपचार मिल सकेगा दरासल सुपरिस पेसलिटी हॉस्पिटल में एडमेट हार्ट पेसेंट के पुत्र श्रवण कुमार पटेल ने प्रसासन से मदद की गुहार लगाई थी जैसे ही जानकारी कलेक्टर मनोज पुस्प को हुई तो अपने सूत्रों से समास सेवियों की तलास की और सुरेस मिश्रा जो ठेकेदार हैं एक लाग की मदद करने के लिए राजी हुए और श्री कांत मिश्रा जो क्रिसर संचालक हैं पचीस हजार की आर्थिक मदद की जिस हार्ट पेसिंट के पुत्र श्रवण पटेल और अपर कलेक्टर सलेन सिंग को पूरे मामले को लेकर क्या कहा है? मेरे पापजी के दवा के लिए सहयोग किया है मेरे पापजी कम्प्लीट हाट की ब्लॉक की प्रॉबलम है इसको पेस्मेकर पापजी के नौमबर 2020 में पड़ा था लेकिन वो इसकीन प्रॉबलम को वज़े से हम दो बासूपई स्पेसलिटी रीम में इलाज करा हैं और एक जबलपूर सुपई स्पेसलिटी गलेक्सी करके और वहां से फिर हम नहीं सही हुआ वहीं बार-बार मसीर बाहर दिखने के थी तो हम यूएन में ता एहमदावाद हौस्पिटल कार्डियो को हम वहां भी दिखा हैं वहां भी समस्य हो अब डाक्टर इस मतलब इसन सब कि हैं दो साल से सभी चीज तो फाइनेंसल प्रॉब्लम थी इसके लिए स्री मनोच पुस्पी जी कलेक्टर जुडिमा के और एडियम स्री सेलें सिंग जी कोई जब ये खबर हुई तो उन्होंने ये सब उनके द्वारा ये सहयोग करवाए गया तो आपके पिता जी को कब स इसे सिकायत हुती उनको चक्कर आ रहा था एक भी चलने पार सांस लेने प्रॉब्लम थी तो हम हमें सिट्य होस्पीटल सतना से संजय गांधी के लिए रिफर किया गया तो यहां हमें पता चला कि ये कंप्लीट हॉट ब्लॉक है और उनको पेस्मेकर पड़ेगा फिर हमें जो गूगल करके पता चला कि क्या पेस्मेकर होता है यह सब चीजें तो सर के पास कैसे पहुंचे आप किस तरुक माध्यम से पहुंचे सर से हम जो हमारी डॉक्टर देख रहे हैं पापजू की मेरे सिरी सुनिल कुमार्टि पाठी सर तो उन्हीं के माध्यम से ये बाते तो सर ने मतलब यह सब चीजें करवाएं तो अभी आपको कैश मिल गया और चेक भी मिल गया जी सर चली क्या कहेंगे आप कलेक्टर सर को के लिए सर मतों कुछ सब दीने मेरे पास मेरी हेल्प मतलब क्या आपतों सर बूरे समय मेरी हेल्प की हैं फैनेसिल प्रॉब्लम थी लेसन वाले भी कॉल नहीं उटा रहे थे और भी कई चीजें थी लेकिन थैंक्यू मनोच पुस्प जी कलेक्टर रीमा और एडियम स्री सलेंज सिंग जी का और श्रवण जी आपका पिता जी की कलेक्टर साहाब ने मदद की है क्या है पूरा माम्ला जी यह की कलेक्टर सी मनोच पुस्प जी और स्री सलयन सिंग जी एडियम है जो उन्हें जब इस ख़ाबर का पता चला तो स्री सुरेश मिस्रा जी जो कांट्रेक्टर है उन्होंने एक एक लाक रूपए और सिरीकांत मिसर जी ने पचीस जार रूपए मेरे पापजी के दवा के लिए सहयोग किया है मेरे पापजी कम्प्लीट हाट की ब्लॉक की प्रॉब्लम है जिसको इस पेस में कर पापजी को नौमबर 2020 में पड़ा था लेकिन वो इसकीन प्रॉब्लम को और वहां से फिर हम नहीं सही हुआ वही बार बार मसीन बाहर दिखने के थी तो हम यूएन में था एहमदावाद हॉस्पिटल कार्डियो को हम वहां भी दिखा है वहां भी यही समस्य हो अब डाक्टर इस मतलब इसन सब चीज से सही होने के लिए में ड्रॉणी कमपनी कर ल यह स्री मनोच पुस्पी जी कलेक्टर जुडिमा के और एडियम स्री सेलें सिंग जी कोई जब यह ख़बर हुई तो उन्होंने यह सब उनके द्वारा यह सही हो करवाए गया तो आपके पिता जी को कब से यह भीमारी थी मेरे पिता जी को नॉब्बर 2020 में ऐसी सिकायत हो तो उनको चक्कर आ रहा था एक भी चलने पारे सांस लेने प्रॉब्लम थी तो हम हमें सिट्य होस्पीटल सतना से संजय गांधी के लिए रिफर किया गया तो यहां हमें पता चला कि यह कंप्लीट हट ब्लॉक है और उनको पेसमेकर पड़ेगा फिर हमें गूगल करके पता उनको मार्टिपाठी सर तो उन्हीं के माध्यम से यह बाते गई और शीरी अंबीका पटेल सर है भटवा के उनके द्वारा सल्यन सर का नंबर मिला था तो सल्यन सर से हमने संपर किया था कि हमें कुछ हेल्फ करा दिसर फाइनेंसल प्रॉब्लम हो रही है सब चीजें तो सर मतलब यह सब चीजें करवाएं तो अभी आपको कैश मिल गया और चेक भी मिल गया जी सर चली क्या कहेंगे आप कलेक्टर सर को के लिए सर मतों कुछ सब दी नहीं मेरे पास मेरी हेल्प मतलब क्या आपतों सर बूरे समय में मेरी हेल्प किया हैं फैनेंसल प्रॉब्लम थी लेसन वाले भी कॉल ने उटा रहे थे और भी कई चीजें थी लेकिन थैंक्यू मनुच पुस्पुजी कलेक्टर जीवा और एटियम स्री सलेंज सिंग जी का और इसरी कान जी जी नहोंने पचीस जार रुपे दिये हैं स्रवन कुमार लड़के का जैसा नाम है वैसा ही इसका काम भी है इसके पिता जी को हार्ट की बीमारी है और यह सुपर स्पेसलिटी में एड्मिट है यह बात जब कलेक्टर साहब को रिवा कलेक्टर से मनुच पुस्पुजी को पता चली तो उन्होंने इस काम को प्रात्म जार रुपे और सिस्वरेश मिश्रा जी ने एक लाट रुपे की सहायता इसको की है इस तरह से इसको पिता जी के लाज में सहायता मिल सके कि मैं आप दोनों लोगों को बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा कि आपने इसकी निश्वात रूप से सहायता की